तो मैं हूँ taret Pali math. जी हाँ, आपने सुना होगा इसका नाम taret Pali math अचानक चर्चा में आ गया है पूरे देश भर में, क्योंकि यहाँ पर धीरेन्द्र शास्त्री की कथा होने वाली है। ये कथा पटना के गांधी मैदान में होनी थी, लेकिन गांधी मैदान में कथा करने की अनुमति नहीं मिली, तो पटना से 40 किलोमीटर दूर taret Pali math के मैदान में हनुमत कथा करने आ रहे हैं धीरेन्द्र शास्त्री। मैं taret Pali math की एक तस्वीर दिखाना चाहता हूँ। देखिए, ठाकुर जी यहाँ पर हैं और इस मंदिर की खासियत बहुत अलग है। हर जगह राम जी सीता जी रहते हैं पति पत्नी के रूप में, लेकिन यहाँ पर माता सीता माता के रूप में विद्यमान है, ऐसा कहा जाता है। पुजारी से भी बात करेंगे, क्या खासियत है इस मंदिर की?
देखिए, ये सबसे पहले आपके सभी दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद और आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद। सबसे पहले आश्रम हमारा ये जो taret Pali math है, आज से करीब तीन साढ़े तीन सौ वर्ष पूर्व में स्थापना हुई। इसकी स्थापना परमहंस स्वामी राजेंद्राचार्य जी महाराज ने नैमिषारण्य से आ रहे थे, पग यात्रा वो करते थे, कहीं पर भी गाड़ी से नहीं चलते थे। राजेंद्रासुरी जी महाराज जब आए तो मोतेपुर में कुछ किसान लोग खेती कर रहे थे, वहीं से वहाँ रुक करके कुछ देर के बाद यहाँ आए। यहीं आगे चल करके देवी मंदिर के पास एक कुआँ है, वहाँ पर उन्होंने बैठा विश्राम किया। उसके बाद अचानक रात्रि में इतना कस के वर्षा होने लगी और अंधार आया कि पूरे गांव त्राहिमाम हो गया। पूरे गांव के आदमी सोचा कि साधु जी आज भींग गए होंगे, लेकिन वो जिस पीपल के पेड़ के नीचे बैठे थे उस पीपल के पत्ता जहाँ तक की गई वहाँ तक एक बूंद भी बारिश नहीं हुई। और वही दिव्य संत, वही सूरी बाबा राजेंद्राचार्य जी महाराज इस संस्था के संस्थापक हैं। पहले जंगल हुआ करता था, पहले इसका नाम प्रेत था, तरेत से इसको कोई नहीं जानता था। उसके बाद में स्वामी जी ने इसका नाम तरेत रखा। परित तरितः इति तरेत, जो नकारात्मक शक्तियों से तर गया वही उसी का नाम taret Pali math है। और ये तरेत पाली में जो अभी ठाकुर जी राम लक्ष्मण जानकी हैं, बगल में रुस्तमगंज में रहते थे, वहाँ मंदिर में रहते थे। वहाँ पर विधि विधान से पूजा न हो पाया। स्वामी जी के पास आकर के बहुत सारे भक्त अनुनय विनय करें, स्वामी जी यहाँ मंदिर बना करके लाए। जब स्वामी जी भगवान को लाए तो हनुमंत लला को जब ला रहे थे तो हनुमंत लला वहाँ से उठ ही नहीं रहे थे। इतना भारी हो गए कि बड़े बड़े पहलवान भी लगे तो नहीं उठ पाए। अंतिम में स्वामी राजेंद्राचार्य जी महाराज ने उन्हें मन्नत के तौर पर कहा कि आपको मंगलवार के मंगलवार पयस मतलब तस्मई का भोग लगाऊंगा और सुंदरकांड का पाठ श्रवण कराऊंगा। तो वहाँ से इस मन्नत के साथ उठ करके आए। पहले संस्था उधर खपड़ा का था, बहुत पहले तो आज से समझ ही रहे हैं, खपड़ा का था, उसी में रहते थे। उसके बाद जिस तरह से प्रगति हुई उस तरह से यहाँ आकर के संस्था विराजमान हुआ। उसके बाद हमारे पूज्य दादा गुरु स्वामी वासुदेवाचार्य जी महाराज ने आए, वासुदेवाचार्य के बारे में ऐसा कहा जाता है, जो अभी बहुत चर्चित संत स्वामी राघवाचार्य जी महाराज, उन्होंने भी अपने कथा के माध्यम से जिक्र किया कि एक यहाँ पर बैगन का पेड़ था, वो बैगन का पेड़ करीब बारह वर्ष तक फल दिया। एक ही पेड़ बारह वर्ष तक लत्तर के रूप में रहा और एक दो दिन दिन पर दो किलो तीन किलो निकलता था, उसे ठाकुर जी का भोग लगता था। उसके बाद वो स्वयं स्वप्न के रूप में स्वामी वासुदेवाचार्य को आया कि अब हमें छोड़ दिया जाए। स्वामी जी ने बोला कि क्यों, यहाँ पर कोई कष्ट है? तो बोला कि नहीं, हम इसीलिए इस वृक्ष योनि में जन्म लिया था कि ठाकुर जी का सेवा कर पाए, वो मेरा सेवा संपन्न हुआ। तो स्वामी जी ने सुबह उठ करके जो भगवान का चरणामृत है उठ करके वो पेड़ में डाले, वो पेड़ संध्या तक। इस मठ में स्वामी धरणीधराचार्य जी महाराज जो देश में विख्यात हैं, जो इंदिरा गांधी को भी भूत भविष्य वर्तमान का ज्ञान दिए। इंदिरा गांधी के समय में यहाँ पर ताला मार दिया गया था। ताला मारने के बाद स्वामी जी को पता लगा, स्वामी जी चातुर्मास्य व्रत पर थे। स्वामी जी ने बोला कि ठीक है, हम इसको खोला जाए, मंदिर को खोल करके और भगवान का भोग लगा, क्योंकि यहाँ पर ठाकुर जी का भोग किसी भी परिस्थिति में नहीं रुकती है, परंपरा है। उसके बाद उन्होंने इंदिरा गांधी के पास गया, इंदिरा गांधी भी उनको मानने से इनकार किया शुरू में कि संत है। जब उनका भी भूत भविष्य वर्तमान बताने लगे तब वो भी नतमस्तक वो अपना कुर्सी छोड़ करके देने लगी, लेकिन स्वामी जी ने बोला कि नहीं, ये आपकी जगह है, आपके जगह पर हम नहीं विराजमान हो सकते, मेरी जगह दूसरे ठे ऐसा बात है। उसके बाद वर्तमान में स्वामी सुदर्शनाचार्य जी महाराज अभी महंत हैं, मठाधीश है, उनके नेतृत्व में एक सौ शाखाएं हैं, कांचीपुरम, नासिक, हरिद्वार, उज्जैन, जो हुलासगंज है, कतरासीन है, सरौती है, सभी यहाँ का शिष्य है। राजेंद्राचार्य जी महाराज का शिष्य प्रांकुशाचार्य वासुदेवाचार्य हुए, वासुदेवाचार्य तरेत में रह गए, प्रांकुशाचार्य सरौती चल गए, सरौती से हुलासगंज की स्थापना हुई और तरेत से एक सौ मठ की स्थापना हो गई।
लेकिन कहा जाता है कि लालू यादव ने भी बहुत मदद किया था विकास में।
हाँ, लालू यादव का ही दिया हुआ एक महाविद्यालय स्वरूप है, जो कि स्वामी जी के तरफ से बतलाया जाता है कि इक्यावन लाख रुपया सहयोग दिया दिए थे वो, और उन्हीं की महाविद्यालय स्थापना है, जो भी यूनिवर्सिटी में भी, यूनिवर्सिटी से पूर्व की ये कॉलेज स्थापना है। यूनिवर्सिटी भी उस समय दरभंगा यूनिवर्सिटी स्थापना नहीं हुई थी। और इस महाविद्यालय से कितने वीसी, कितने प्रोफेसर निकल करके पूरे देश में सेवा दे चुके हैं, अभी भी सेवा लालू जी यहाँ का पुराने भक्त हैं।
लालू जी पुराने भक्त हैं। और उनका बेटा विरोध कर रहा है धीरेन्द्र शास्त्री का,
देखिए, विरोध करना पक्ष और विपक्ष तो होते ही रहता है, अगर वो विपक्ष नहीं रहतेंगे तो बागेश्वर धाम सरकार और नहीं उभरेंगे,
विरोध से और चमकेंगे।
विरोध से और चमकेंगे।
तो आपने सुन लिया, बता रहे थे इस धाम का महात्म, बहुत ही जुड़ी हुई कथाएं हैं, किदवंतियां हैं इस मठ से, और वो किदवंतियां बड़ी ही आकर्षक हैं। कोई राजनेता भी उससे अछूता नहीं रहा है। जब इंदिरा गांधी कुर्सी छोड़ने को बाध्य हो गई, लालू यादव अपने सांसद निधि से यहाँ पर फंड देने के लिए मजबूर हो गए, तो आप सोच सकते हैं कि कितना महत्व है और कितनी धार्मिक आस्था से जुड़ा हुआ है ये जगह, ये मठ। यहीं पर धीरेन्द्र शास्त्री कथा करने आ रहे हैं। पुरजोर तैयारी चल रही है और तेरह तारीख से कथा शुरू होगी, पाँच दिनों तक कथा चलेगी। कथा को लेकर लोगों में काफ़ी उत्साह है और लोगों का कहना है कि ये राजनीति है, विरोध का कोई मतलब नहीं है। खुद लालू यादव, उनका परिवार यहाँ पर आएगा, धीरेन्द्र शास्त्री का आशीर्वाद लेगा।